Audio Jungle.
नमस्कार। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के समस्तीपुर जिला से आ रही है, जहां सरायरंजन थाना क्षेत्र के अहमदपुर गांव से होकर गुजरने वाली सड़क के सही अठासी पर हुई भीषण सड़क दुर्घटना में सड़क किनारे खेल रहा एक बच्चा गंभीर रूप से जख्मी हो गया, जिसे परिजनों ने सरायरंजन के एक निजी क्लिनिक में भर्ती कराया, जहां घायल बच्चे की गंभीर स्थिति को देखते हुए सदर अस्पताल समस्तीपुर रेफर कर दिया गया, जहां सदर अस्पताल में ड्यूटी पर तैनात डॉक्टर्स ने घायल बच्चे को मृत घोषित कर दिया। मृत बच्चे की पहचान सरायरंजन थाना क्षेत्र के अहमदपुर गांव स्थित वार्ड तीन निवासी मोहन महतो के नौ वर्षीय पुत्र चंदन कुमार के रूप में की गई है। घटना रविवार 20 अगस्त की दोपहर करीब एक बजे की बताई जा रही है। घटना के संबंध में प्राप्त जानकारी के अनुसार मृत युवक अपने घर के सामने एस आई अठासी के किनारे खेल रहा था। इसी दौरान दल सिंह सराय की ओर से आ रही किसी अनियंत्रित वाहन ने उसे अपनी चपेट में ले लिया, जिसमें वह गंभीर रूप से जख्मी हो गया, जिसे परिजनों ने इलाज के लिए तत्काल सरायरंजन बाजार स्थित एक निजी क्लिनिक में भर्ती कराया, जहां उसकी चिंताजनक स्थिति को देखते हुए सदर अस्पताल समस्तीपुर रेफर कर दिया, जहां सदर अस्पताल के डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। हालांकि हादसे के बाद वाहन चालक वाहन सहित भागने में सफल रहा। उधर बच्चे की मौत की जानकारी जैसे ही उसके परिजनों को हुई, उनके बीच कोहराम मच गया। घर के सभी सदस्यों का रो रोकर बुरा हाल हो रहा था। बच्चे की मां रोते रोते बार बार बेहोश हो जा रही थी। घटना के बाद पूरे गांव में मातमी सन्नाटा पसरा हुआ है। अभी तक के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
बच्चा हमारे गांव के साइड में एक एस एच अट्ठासी है और वो सड़क जिसको हम लोग आए दिन कहते रहते हैं खूनी सड़क, उसी सड़क पर ये बच्चा जिसका नाम चंदन कुमार है टहल रहा था। अचानक गाड़ी जो है सो गाड़ी वाले किसी गाड़ी वाले ने कोई देखा नहीं, ठोक करके और चला गया। कुछ देर वो गिरा हुआ था, फिर लोगों ने उसको लाया, ले गया वहाँ इलाज के लिए सदर अस्पताल लाया गया। यहाँ पर डॉक्टर साहब उसको मृत घोषित कर दिए।